तो मैदान से लेकर मल्टिप्लेक्स तक जबर्दस अक्षन पैक्ट ड्रामा चल रहा है, इशन गेम चुरू हो चुका है, मेडल मिल रहा है, जमा जम बारिश चुरू हो गए है, और मेडल्स की इसके लबाद भारत ऑस्टेलिया वन डे सीरीज चल रही है, वल्ड काप आने व जानकाजी रहती है, जानकाजी रहती है, एक्सपर्ट है, तो तिवहार का आप उसम चुरू हो रहा है कि तरह से प्रस्टिवल ता ही, फिल्मों के लिए भी और स्पोर्स के लिए बतलब आप कह सकते हैं कि मैदान से लेकर मुटिप्लेक्स तक धूम ही धूम है, बहुत सार बारिश की है, रोवर्स ने अच्छी की है, गोल्ड अभी तक मिस्किया लेकिन पिछली दफा में सतर मेडल मिला था, हम उम्मीद कर रहा है कि असी कमसे का माद आगा तो बहुत ही चांदर रहेगा, और गोल्ड की संक्या पड़ेगी, अधिकारी हंडेट की बात कर रहे हैं मुझे थोड़ा सा दूर की कॉड़ी लगते हैं, इसके अलावा एशन गेम्स के तुरंद बात, जो अगले जैसे आट एशन गेम्स खतम हो रहा है, आट को उसे पहले 5 से लेके 19 नमंबर तर वल्ल कब का सीजन शुरू हो रहा है, और पहला नाच जो ही इंडिया का उस्टे फेस्टिबल पाइसे बहुत करता है काप्रेट लगता है, तो अगर अगर आपको पैसे की दिकत्राइस पैसे की बात नहीं कर सकतिए, इसका बात पहुत पैसे है इंटाधाथ नियों ढ़ात्तरा का विछा ल्ल्हाँ देट को भी टुक्त के औहा है, जो सब्समेह पर चुर तो अगले 57 दिन जो कहते हैं जिसको की jam-packed, power-packed है तो एक उस शारुख खान का डाइड़ था की कुर्सी की पेटिर भाग लीजिये तो जो फिल्मों को पसंद करते हैं, फेस्टिबल्स को पसंद करते हैं तो अगर फिल्मों की बात करें, जैसे स्पोर्स तो jam-packed है, मैदान से मल्टिप्लेक्स में क्या होता है मल्टिप्लेक्स में अगर मैं बात करूँ तो शारुख ने शुरुबात काफी अच्छी किया और जैसे की क्रिकेट की मतलब किर्केट की भाषा में कहा जाता है कि उन्होंने स्टार्ट अच्छा दिया है और मुझे लगता है कि वह फेनिश भी बहुत अच्छा देंगे क्यूंकि वह डंकी, मतलब शारुख ने की इस साल की मच अवेटेड फिल्म है, राजकुमार हिरानी के साथ उनका फिर्स एक गदर 500 क्रोड रुपए का बिल्स्युक्त अच्छा रख कर लीए और यह जो जवान शीटी आई है यह भी 1,000 को करीब रहा है, मतलब कि कह सते हैं कि ए शारुक ने वाडप से पहले छक्कामार दिया है और कौन से पिक्चर और कौन से आरी जहां पे लोग मंटिप्लेक्स में जाएंगे अला कि इधर फिर से कर्चर वाड़ा है, हम बजपन में आकर कही पिकनिक जाना होता था या चुट्टी कुछ अच्छा करते तो तो पूरी फिल्म पिक्चर जाते थी वो करते फिर से मंटिप्लेक्स के बदर से मतलब आप कह सकते हैं कि फैमिली एंटर्टेइनर्स की लाइन लगने वाली है क्योंकि आपने बता है सल्मान खान टाइजल 3 लेकर आ रहे है एक शारुकान की डंकी आ रहे है और अक्षय कुमान मिशन राणी गंज लेकर आ रहे है जिस पर अभी से काफी बज शुरू हो गया है उनोंने टीजर कर दिया रहे है गागा रिलीज कर दिया है केट्रीट एक कैफ की मेरी कृस्क्रस आईगी इसके अलावा कंदारोथ एमर्जेंसी लेकर आ रहे है तो जिसका थोड़ा सा पॉलेटिटल इंड्रेस्ट है जो इस तरह की फिल्मों में दिचस्पी लेकर उनके लिए उनके लिए एमर्जेंसी एक्सा उप्शन होगा सिधार्त मलोत्रा यूद्धा लेकर आ रहे है जो कि पहले कहा रहा था कि पहले रिलीज होने वाले थे लेकिन अब शायब इस साल के एंड कर रिलीज होगी और इसके अलावा रन्बीर कपूर की एनिमल आने वाली है तो एनिमल में भी एक बार फिर हमें नौर्थ और साथ का कॉमिनेशन मिलेगा कि रश्पी का मंदाना है और रन्बीर कपूर है बॉबी दियोल भी इस फिल्म में तो मजलब काफी इंपरेसिव लग रहा है तो ऐसा लग रहा है कि यह जो फिल्म में ज़रूर देखोंगा और आप अगर अगर मैच देखना हो इस बीच में आप कॉन सा मैस देख रहे हैं अगर अगर देख रहे हैं तो अगर आप अगर बड़ कुछ अलगी लगता है वह मतलब जैसे आपको अगर वर्ल्ड कप अगर अच्छ रहे के अच्छ रहे के तो इस बीच दिन में आप सारा बोर जाएंगा यह मैदान से लेके मुटिपलेक्स अगर पावर पैक्ट अच् तो आपके लिए कुर्सी की पेटी बारा बिल्कुल बिल्कुल पूरा होकर टाइम निकाल लीजिए तो मैं विमन महान और यह है पुर्वेशी हम लोग दूनों एंटीजिनी से आपको बहुत-बहुत शुक्रिया वाज करें तैंक यू सो बिल्कुल पूरा होकर ताइम नि